हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की Tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके और आपके पर्सन के MORNING THOUGHTS, morning feelings क्या हैं, ठीक है। आज सुबह आपके पर्सन आपको लेकर किस एनर्जी में है ये हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस लेकर आऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। और फेसबुक पर हो तो मेरे वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। और हमारे कोर्सेज के लिए या फिर प्रोडक्ट्स के लिए आप मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं जिनका नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मैं पर्सनल Tarot सेशंस नहीं लेती हूँ तो प्लीज़ उसके लिए रिक्वेस्ट ना करें। एंड uh, अगर कुछ भी आपको प्रॉब्लम है ना तो सिर्फ WhatsApp करा करें, ठीक है। डायरेक्ट कॉल से प्लीज़ बचिए, ठीक है ना, क्योंकि आई uh, वांट कि मैं WhatsApp आप करें और डेफिनेटली आपको रिप्लाई आएगा, थोड़ा पेशेंस रखिए, ठीक है ना। तो गाइस सेकेंडली अगर आप WhatsApp GROUP ज्वाइन करना चाहते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड uh, जो ये रीडिंग है एक जनरल timeless collective reading है, आप सभी के लिए बनाई जा रही है, ठीक है ना। एंड uh, जितना पार्ट भी रेजोनेट करे रखिए, बाकी चीज़ों को इग्नोर करें। जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए ताकि ये रीडिंग एक अच्छे लेवल से आपके साथ रेजोनेट कर सके, राइट। <clears throat> तो चलिए पहले हम चेकआउट करते हैं आपकी क्या है करंट फीलिंग्स अपने पर्सन के लिए आज सुबह। Please divine universe angel spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स डील कर रहे हैं आज सुबह, उनके लिए मेरे व्यूअर्स की क्या है current feelings. Page of wand, okay, sun, four of cups, okay, five of cups और बॉटम में है हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं आपकी फीलिंग्स की बात करूँ ना तो I can मतलब सी दिस थिंग that जो आपका ये कनेक्शन है ना, डेफिनेटली ये जर्नी बिल्कुल भी इजी तो नहीं रही है, है ना। बहुत सारे चैलेंजेस मतलब uh, इस रिलेशनशिप में आते हुए से नज़र आ रहे हैं मुझे, और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा भी दिख रहा है जैसे आपको ना आपका हक नहीं मिला है प्रॉपर तरीके से, है ना। आपने जिस चीज़ के लिए इतनी मेहनत करी, जिस प्यार को पाने के लिए आपने इतने कॉम्प्रोमाइजेस, इतनी एडजस्टमेंट करी, है ना, जिस लेवल पर आज आपको होना चाहिए था उस पर्सन के साथ आपको होना चाहिए था, उस पर्सन के साथ एक कॉन्टैक्ट सिचुएशन में होना चाहिए था, और आपको मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपका हक ना आपसे छीन लिया गया है। वो वाली एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है, जैसे आपके पर्सन आपको छोड़कर किसी और की तरफ चले गए, ठीक है, एंड आपका जो हक था वो उन्होंने किसी और को दिया है, ठीक है। मे बी वो शायद थर्ड पार्टी है, और इस चीज़ से जिस रिलेशनशिप में आपने इतना टाइम, इतनी एनर्जी स्पेंड करी है, इतने एडजस्टमेंट्स करे हैं, राइट, कितनी ही चीज़ें आपने इस पर्सन के लिए इग्नोर करी हैं, कितना टाइम आपने इस रिलेशनशिप में स्पेंड करा है, अच्छा वक्त आपने साथ में स्पेंड करा है, फ्यूचर आप इस पर्सन के साथ देखते थे, और आज ऐसी सिचुएशन है कि you are totally looking very upset. ये आपकी एनर्जी नज़र आ रही है मुझे, जहाँ पर आपको ऐसा लग रहा है कि यार अब मतलब कुछ हो भी सकता है कि नहीं, वो वाली एनर्जी, ठीक है। आप सिर्फ एक मिराकल्स का वेट कर रहे हो, मैजिक होने का वेट कर रहे हो। अब आपके पास ना, देखो मैं हमेशा इस चीज़ को मानती हूँ कि आपकी लाइफ में ना, चाहे वो किसी की भी ज़िंदगी हो, दो चीज़ें होती हैं। एक होती है जिसे आप कंट्रोल कर सकते हो और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो, है ना। एंड जिन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकते, मैं खुद इस चीज़ को मानती हूँ कि उस बारे में नहीं सोचना चाहिए। जिन चीज़ों को आप कंट्रोल कर सकते हो, और कंट्रोल किन चीज़ों को कर सकते हो, आपकी खुद की फीलिंग्स, आपके खुद के इमोशंस, है ना, उनको आप कंट्रोल कर सकते हो, तो उस पर ज़्यादा फोकस रखा करो, है ना, वरना क्या होगा, इसी अपसेट की एनर्जी में बैठे रहोगे। तो कहीं ना कहीं ये यहाँ पर मुझे सिचुएशन दिख रही है, थर्ड पार्टी सिचुएशन भी है, कमिटमेंट ना मिलने के भी एनर्जीज यहाँ पर दिख रही हैं, जैसे आपके पर्सन ने आपको बहुत प्रोमिसेस करे थे एंड वो फुलफिल नहीं हुए हैं, ठीक है, एंड ये कहीं ना कहीं एनर्जी दिख रही है। चलिए अब देखते हैं आपके पर्सन की क्या एनर्जीज है। ओके, सो चेकआउट करते हैं। Please divine universe, angel, spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स इतने अटैचमेंट फील करते हैं, जिस पर्सन के उन्होंने नो कॉन्टैक्ट दिया है, उन्हें सेपरेशन दिया है, वो आज सुबह किस एनर्जी में है। तो सबसे पहले यहाँ पर आ रहा है ओके प्लेफुलनेस, ठीक है, चेंज्ड इनटू पॉलिटिक्स, see current energy is the master, और यहाँ पर क्या है मूवमेंट टू मूवमेंट, और बॉटम में है ट्रस्ट इश्यूज, ठीक है। तो जैसे कि मुझे आपके पर्सन के सबसे पहले जो ज़ोडिएक्स दिख रहे हैं, ठीक है, वो लाइक एरीज, लियो, सजिटेरियस, ठीक है, and Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer, Scorpion, Pisces आज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इस रीडिंग में। एंड मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे जो आपके पर्सन है ना, वो दुनिया को ना जैसे ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो बहुत खुश हैं, बहुत हैप्पी हैं, है ना, या पॉलिटिक्स की एनर्जी, डबल फेस्ड आपके पर्सन दिख रहे हैं, दो चेहरे हैं उनके, ठीक है, एक चेहरा दूसरों को दिखाने के लिए और एक जो अंदर से वो परेशान होते हैं, रोते हैं, वो चेहरा, और वो अपनी ये प्रॉब्लम्स ना किसी और को बता भी नहीं सकते। द रीज़न इज़ कि ना बताने का उनको ऐसा लगता है कि दुनिया ना उनका मजाक उड़ाएगी, उनके इमोशंस का मजाक उड़ाएगी और कोई भी जैसे उन्हें समझेगा ही नहीं।
वो आप तक भी ये बात नहीं पहुंचने देना चाहते हैं। कहीं बार आपके कॉमन फ्रेंड्स को ये बताए और ये बातें आप तक पहुंचे, वो ये भी नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें ऐसे लग रहा है कि अगर आप तक ये चीज़ें पहुंची ना तो आपको भी ये ऐसा लगेगा कि हाँ ठीक है, अब पढ़ा ना, अब मिला ना इसको सबक, सह रहा है ना ये वो उतना दर्द जितना मैंने दर्द सहा है, जितना पेन मैंने, जितनी तकलीफ मैंने सही है, ठीक है। तो वो ना कहीं ना कहीं ऐसी एनर्जीज नहीं चाहते हैं। और आ, मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे कहीं ना कहीं आ, ये एक रीज़न भी है उनके अभी तक नो कांटेक्ट में होने का, ठीक है। ये कहीं ना कहीं एक रीज़न भी है उनका, ठीक है, क्योंकि वो अगर आप तक आएंगे तो उन्हें आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करनी पड़ेंगी, बतानी पड़ेंगी, है ना। मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपके पर्सन ना एक स्टेबल माइंडसेट में तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। उनके साथ ना ऐसा होता है कि कभी अभी बहुत अच्छे मूड में है, अभी बहुत बुरे मूड में है, और आप समझ में नहीं पाते हो कि यार एक्चुअली में है क्या इस पर्सन के साथ, है ना, ये मुझसे प्यार करता भी है नहीं करता है। तो वो वाली भी कहीं ना कहीं मुझे एनर्जीज दिख रही हैं। और वो स्टेबिलिटी को सर्च भी करते हैं। उनके आसपास जितने लोग हैं ना, ठीक है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है वो किसी की कदर नहीं करते हैं, ठीक है। हर किसी को ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे ठीक है अगर वो चला भी जाए तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और जबकि अंदर से कहीं ना कहीं उनको हर चीज़ से फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर मुझे कुछ इश्यूज ऐसे भी दिख रहे हैं आपके पर्सन के, जैसे ट्रस्ट इश्यूज उनको बहुत ज़्यादा आ रहा है आपके ऊपर। व्हाट I believe ना, मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कहीं ना कहीं आपके पर्सन को ऐसा महसूस हो रहा है कि आप किसी और के साथ रिलेशनशिप में तो नहीं हो, ठीक है, आप कहीं उन्हें भूल तो नहीं चुके। तो एक ट्रस्ट इशू वाला फैक्टर बहुत स्ट्रांगली आ रहा है, ठीक है। नहीं तो मैं ये कह सकती हूँ कि वो चाहते हैं कि आप उन पर ट्रस्ट करो, उन्हें मालूम है कि इतना कुछ होने के बाद आप उन पर आसानी से ट्रस्ट नहीं करोगे, है ना, बट वो कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप उन पर ट्रस्ट करो, उन पर भरोसा करो, ऐसी उनकी एनर्जी है। यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ आपको इतना रिकमेंड करूंगी कि जितना हो सके ना, ठीक है, थोड़ी पेशेंस की एनर्जी अपनाओ, क्योंकि आपके पर्सन की मुझे ऐसी एनर्जी दिख रही है लाइक वो ना स्ट्रैटेजिकली मूवमेंट टू मूवमेंट चलना चाहते हैं, है ना। और अगर वो आपकी तरफ आए भी ना, आपके पास जब वो आएंगे तो कहीं ना कहीं वो एकदम से आकर नहीं कहेंगे आपको कि हाँ भैया मुझे अब, मैं अब तुम्हें कमिटमेंट देने के लिए तैयार हूँ और समथिंग लाइक दैट. वो कहीं ना कहीं चीज़ों को ना टटोल रहे हैं, बैलेंस ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, जज कर रहे हैं काफ़ी चीज़ों को, आपको जज कर रहे हैं। मुझे ये एनर्जीज भी आ रही हैं जैसे कहीं ना कहीं ना उनके दिमाग में ये पॉइंट्स भी है कि आ, मतलब आ, वो ना उनका रीजन है कि आप आ, कि अगर वो आपको इस तरीके से नो कांटेक्ट भी देते हैं तो आपकी क्या सिचुएशन होती है। तो कुछ मुझे जजमेंट टाइप ऑफ एनर्जीज की फीलिंग भी बहुत स्ट्रांगली आ रही है। तो कहीं ना कहीं ये आज आपके पर्सन की एनर्जीज हैं, ये उनके थॉट्स हैं। अगर आपके साथ रेजोनेट करे तो लाइक कमेंट फॉलो शेयर ज़रूर करें। This is all for today, bye bye, take care.